दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Krishna fantasy में। एंड आज हम बात करेंगे ECS Hungary T10 match के बारे में, जो कि यहाँ से खेला जाएगा DCC versus royal tigers के बीच। दोस्तों ये मैच आपके इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है, क्योंकि इस मैच में कुछ ऐसे ट्रंप प्लेयर होने वाले जिनका सिलेक्शन जो है वो ना के बराबर है और वही प्लेयर आपको इस मैच में आसानी से विन करवा देंगे। कौन से वो प्लेयर होने वाले, साथ ही साथ में कौन सा बैट्समैन कब बैटिंग करेगा, कौन सा बॉलर कब बॉलिंग करेगा, सारा मैं आपको इस वीडियो में डिटेल के साथ बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों अगर बात करें हमारे टेलीग्राम चैनल के बारे में, हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Krishna Fantasy, आप देख सकते हो। दोस्तों इस मैच की जो फाइनल टीम है वो आप सभी को हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, तो आप सभी भाई टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अगर मैं आपको रीसेंट मैचेस का रिजल्ट भी बताऊँ तो आप देख सकते हो लगातार हमने हर मैचेस में यहाँ पे क्लीन स्वीप ही करा है। दोस्तों दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे मुझे बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री मिली हुई है small league head to head में, दस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री मिली हुई है small league head to head में। भाई ये फ्री एंट्री आपको भी मिल सकती है, कैसे मिलेगी तो सिंपल ही आपको कुछ नहीं करना। आप में से काफ़ी भाइयों को पता होगा कि अगर आप MyFab11 ऐप को फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके रजिस्टर करते हो तो MyFab11 आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री देता है small league head to head में। तो बस आपको MyFab11 app को डाउनलोड कर लेना है। लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अगर आप लॉस में चल रहे हो तो फ्री में बीस हज़ार रुपये विन करके पूरा लॉस कवर कर सकते हो। अगर आप ऑलरेडी प्रॉफिट में हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके और भी ज़्यादा प्रॉफिट बना सकते हो। सबसे पहले आपको MyFab11 app को डाउनलोड कर लेना है। लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो जल्दी से जाइए लिंक पे क्लिक करिए और MyFab11 app को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिए। दोस्तों अगर बात करें इस मैच के लिए हमारी फैंटेसी की टीम की, तो उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जो भी भाई नए हमारे यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए तो यार यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों आपको पता है हमेशा हर वीडियो में मैं आपको हर प्लेयर के बारे में डिटेल के साथ एक एक चीज़ बताता हूँ, तो एक छोटा सपोर्ट आप कर सकते हो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके। उम्मीद करता हूँ जितने भी भाई इस वीडियो को देख रहे होंगे आप सभी ने अब तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। बात करें अगर हमारी फैंटेसी की टीम की, तो विकेट कीपर में सबसे पहले आहूजा का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। अब आहूजा के बारे में बात करें तो रिसेंट के जो मैचेस ये नहीं खेले तो जो लास्ट मैच था, बट अगर ये मैच खेलेंगे तो ये नंबर तीन पे बैटिंग करेंगे और काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाते, फिर तो आपको रखना ही पड़ेगा। अगर मैं लास्ट पाँच मैचेस के बारे में इनके परफॉर्मेंस के बारे में बात करूँ तो इन्होंने दो सौ रन के आसपास करे, जो कि आप देख सकते हो काफ़ी अच्छी फॉर्म में। फिलहाल तो मैं इनको अपनी टीम में नहीं रख रहा, लेकिन अगर ये खेलते हैं लाइनअप के, जब लाइनअप होगी तो हमें पता चल जाएगा, तो हम इनको आँख बंद करके अपनी टीम में रख लेंगे, क्योंकि उस तरीके की इनकी फॉर्म भी रही है दोस्तों। वहीं अगर यहाँ से बात करें एस तरीक के बारे में, इनके बैटिंग ऑर्डर के बारे में बात करें दोस्तों एस तरीक का, तो देखिए बैटिंग ऑर्डर इनका कोई फिक्स नहीं रहता। वैसे ही खेलेंगे तो क्या तो नंबर पाँच पे खेलेंगे और नंबर या फिर नंबर छः पे खेलेंगे। अभी तक यार परफॉर्मेंस इतनी अच्छी नहीं रही, लास्ट मैच में इन्होंने चौंतीस रन जरूर करे थे, लेकिन उसके अलावा इतना कुछ खास नहीं करा, इसलिए मैं नहीं रख रहा हूँ।
वहीं अगर यहाँ से बात करें प्लेयर्स के बारे में, यहाँ पे सुदर्शन का आपके पास ऑप्शन है, ये आपको ओपन करते हुए नजर आने वाले, इनका भी परफॉर्मेंस अच्छा रहा है। अगर मैं पांच मैचेस अगर रिसेंट के बताऊँ दोस्तों इनके, तो रिसेंट के पांच मैचेस में इन्होंने तकरीबन तकरीबन दोस्तों 170 रन के आसपास करे। तो फिलहाल मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ। बाकी अगर आहूजा खेलेंगे तो फिर मैं आपको अपडेट टीम टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर दूंगा। दोस्तों अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो सलमान मीर को ट्राई कर सकते हो, ये आपको वन डाउन नंबर तीन पे खेलते हुए नजर आ जाएंगे दोस्तों। लास्ट वन में जीरो पे आउट हो गए, लेकिन जीरो वाला प्लेयर हीरो बन जाता है। टी टेन का रिकॉर्ड इतना खास नहीं है, बट ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करने लायक ये प्लेयर होने वाला है। बैटिंग के बारे में बात करें दोस्तों कि दिलदार का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। अब इनके बारे में बात करें तो ओपन करते हुए नजर आएंगे। अभी तक रिसेंट के बारे में मैं बात करूं पांच मैचेस के बारे में दोस्तों, परफॉर्मेंस इतना कुछ खास नहीं रहा। पांच मैचेस में इन्होंने तकरीबन अगर मैं बात करूं 73 रन के आसपास ही करे। लेकिन देखो ओपनर है तो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि ओपनर आपको वन साइडेड विन भी करवा सकता है तो वन साइडेड लॉस भी करवा सकता है, इसलिए मैं इनको लेके चल रहा हूँ। बाकी अगर यहाँ से बात करें हसीब का आपके पास ऑप्शन होने वाला है, हसीब को आप रख सकते हो, कभी ये नंबर तीन पे खेलते, कभी ये नंबर पाँच पे खेलते। लास्ट वन में नंबर पाँच पे खेलने आए थे, बट आपको बैटिंग और बॉलिंग करवा के दे सकते। रिसेंट में इन्होंने अट्ठारह रन करा लास्ट मैच में, उससे पहले इन्होंने आठ रन करे दोस्तों, फिर 25 रन करे, 9 रन करे और 0 रन करे। अब प्लस पॉइंट ये है कि लास्ट पाँच में से तीन मैचेस में इन्होंने बॉलिंग करी और तीन विकेट निकाला है, तो हो सकता है बॉलिंग भी करवा ले, तो इसलिए मैं इनको लेके चल रहा हूँ। बाकी बैटिंग से ये अच्छा कर सकते हैं। वहीं अगर यहाँ से यदविंदर सिंह के बारे में बात करें, ओपन करते हुए नजर आएंगे, लास्ट में जीरो पे आउट हो गए और जीरो वाला प्लेयर हीरो बन जाता है दोस्तों। वैसे लास्ट अगर मैं पांच मैचेस के बारे में बात करूं इनकी कुछ परफॉर्मेंस के बारे में, तो यार रन तो इन्होंने करे, ऐसी बात नहीं है, तकरीबन सौ रन से ज़्यादा इन्होंने करे, तो मुझे लगता है हम इनको रख सकते हैं, इसलिए तीन हमारे बैट्समैन रहने वाले हैं। ऑलराउंडर के बारे में बात करें, जैद खान लास्ट मैच खेले नहीं थे दोस्तों, ये मैच आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। बैटिंग ऑर्डर मिडिल ऑर्डर में नजर आएंगे, लेकिन बैटिंग से ज़्यादा इनकी बॉलिंग खतरनाक है, इस चीज़ को आपको ध्यान में रखते हुए चलना है दोस्तों। लास्ट पाँच मैचेस के बारे में अगर मैं बात करूँ तो आठ विकेट इन्होंने निकाले, मुझे लग रहा है इस मैच में खेल लेंगे, इसलिए मैं अभी इनको अपनी टीम में रख सकते और लेके ही जा रहा हूँ। बाकी खटरपल के थोड़े से मुझे डाउटफुल लग रहे, फिलहाल तो मैं इनको अपनी टीम में नहीं रखूंगा। लास्ट पाँच मैचेस के बारे में अगर मैं इनके परफॉर्मेंस के बारे में बात करूं तो छः विकेट इन्होंने निकाले, अगर खेलेंगे तो फिर आप इनको अपनी टीम में रख सकते हो, या अभी भी रखना चाहो तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि लाइनअप तो आ ही जाएगा, तो फिर हम एडिट कर सकते हैं टीम। सी डॉले के बारे में अगर मैं बात करूं, अब इनका बैटिंग ऑर्डर कोई फिक्स नहीं रहता दोस्तों। लास्ट में तो काफ़ी नीचे आ गए थे और बॉलिंग ये करवाते नहीं है, इनको आप ड्रॉप कर सकते हैं। बाकी गायकवाड़ आपके पास ऑप्शन है, मुझे लगता है अगर आप रखना है तो गायकवाड़ को रखिए, नंबर चार पे ये बैटिंग करते हुए आपको नजर आ सकते हैं। लास्ट मैच के बारे में अगर मैं बात करूं दोस्तों, चार रन पे आउट हो गए थे, उससे पहले इतना कुछ इनका खास रहा नहीं है, बट एक प्लस पॉइंट हो जाता है कि आपको बॉलिंग करवा के देंगे, तो इसलिए आप इनके साथ जा सकते हैं।
बाकी परासर का आपके पास ऑप्शन होने वाला है, नंबर चार बैटिंग करते हुए नजर आएंगे, प्लस बॉलिंग भी करवाते। लास्ट मिनट में अट्ठारह रन करे, उससे पहले इन्होंने चालीस रन करे, फिर सात रन करे और चार रन करे। वहीं लास्ट चार मैचेस में इन्होंने छः विकेट भी निकाले। एक बेहतरीन ऑप्शन साबित हो सकती है, इसलिए मैं लेके जा रहा हूँ। महमूद के बारे में अगर मैं बात करूँ दोस्तों, बैटिंग ऑर्डर कोई फिक्स नहीं है। लास्ट में नंबर तीन पे आ गए थे, उससे पहले नीचे खेल रहे थे। रिसेंट में छब्बीस रन करे, सात रन करे और सत्ताईस रन करे। वहीं तीन मैचेस में इन्होंने तकरीबन चार विकेट निकाले। तो चाहो तो आप इनको भी अपनी टीम में लेके चल सकते हो, प्रॉब्लम मुझे लगता नहीं है आपके लिए होगी, तो फिलहाल मैं रख लेता हूँ। बाकी केडी का ऑप्शन होने वाला है, थोड़े से रिस्की प्लेयर हो जाते हैं दोस्तों, बैटिंग तो काफ़ी नीचे रहेगी और बॉलिंग ये इतनी करवाते नहीं है, इसलिए मैं इनको ड्रॉप कर रहा हूँ। फिलहाल चार हमारे ऑलराउंडर रहने वाले। बॉलिंग के बारे में बात करें, बी सिंह आपके लिए एक अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं जिनको आप अपनी टीम में लेके चल सकते हो। परफॉर्मेंस के बारे में अगर मैं बात करूं बी सिंह के रिसेंट के बारे में दोस्तों, क्या इनका परफॉर्मेंस रहा है। लास्ट वन में तीन विकेट निकाले थे और लास्ट चार मैचेस में तकरीबन यहाँ से अगर मैं बात करूं दोस्तों, या लास्ट पाँच मैचेस के बारे में भी बात करूं तो इन्होंने छः विकेट के आसपास निकाले। इनको आप अपनी टीम में मुझे लगता है ट्राई करके चल सकते हो। मिडिल ओवर्स और डेथ में बॉलिंग करवाते हुए आपको नजर आने वाले। घबाने के बारे में अगर मैं बात करूं दोस्तों, इनका क्या परफॉर्मेंस रहने वाला है, ये भी आपको मिडिल ओवर्स में और डेथ में बॉलिंग करवाते हुए नजर आ सकते हैं। घबाने के बारे में अगर मैं बात करूं दोस्तों, लास्ट वन में तो कोई विकेट नहीं निकाल पाए और लास्ट तीन मैचेस में अगर मैं बात करूं तो तीन एक विकेट इन्होंने निकाले। ट्राई कर सकते हो अगर पहले इनकी बॉलिंग करती है टीम। मनन आपको ओपन में बॉलिंग करवाएंगे तो वहां पे आपको विकेट निकाल के दे सकते हैं दोस्तों। लास्ट वन में एक विकेट निकाला है। रिसेंट के चार पांच मैचेस में सिंगल सिंगल विकेट हर मैच में निकाल रहे तो एक अच्छे ऑप्शन हो जाते हैं। आर कुमार के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों, इनका क्या परफॉर्मेंस रहने वाला है, थोड़े से रिस्की प्लेयर आप बोल सकते हो, बट एक अच्छे ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं। लास्ट मैच के बारे में अगर मैं बात करूं आर कुमार के बारे में, तो सिंगल ओवर तक इन्होंने अगर मैं बात करूं लास्ट मैच में सिंगल ओवर तक बॉलिंग नहीं करवाई। लेकिन दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, ये बंदा इस मैच में ओपन भी करते हुए नजर आएगा, प्लस बॉलिंग भी करवाएगा। लास्ट मैच में जरूर इन्होंने परफॉर्मेंस नहीं करा, लेकिन अगर मैं चार एक मैचेस के बारे में बात करूँ ना रिसेंट के, तो उसमें इन्होंने सात विकेट निकाले थे और बैटिंग से तो इतना अच्छा नहीं रहा, लेकिन बॉलिंग से अच्छे, तो आप इनको बेशक अपनी टीम में रखिए, इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। नरसिम्हान के बारे में बात करें, पहले इनकी टीम बॉलिंग करती है तो ज़रूर आपके लिए अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। लास्ट में दो विकेट निकाले, उससे पहले इतना कुछ खास रहा नहीं दोस्तों। वहीं अगर यहाँ से बात करें किसी और के बारे में तो इंपॉर्टेंट होने वाले हबीब का आपके पास ऑप्शन है, ट्राई कर सकते हो। पहले इनकी टीम बॉलिंग करती है, लास्ट पाँच मैचेस में तीन विकेट इन्होंने निकाले। बाकी ऑप्शन यहाँ पे काफ़ी है दोस्तों, अब जिनको आप ट्राई कर सकते हो मुझे लगता है तो यहाँ से सकलेन ज़रूर हो सकते हैं, ये एक अच्छे ऑप्शन हो जाते हैं, बट इनका कभी कभी बॉलिंग कट भी जाता है, बट अगर ये करवाएंगे दो ओवर तो आपके लिए एक मस्त ऑप्शन हो जाते हैं। अब यहाँ पे काफ़ी ऑप्शन होने वाले हैं, जो बेस्ट ऑप्शन है आर कुमार हो जाते हैं, मनन और बी सिंह तीन हमारे बॉलर रहेंगे। कैप्टन और वाइस कैप्टन के बारे में बात करें, परासर को आप कर सकते हो, जैद खान को आप कर सकते हो दोस्तों, और यहाँ से आर कुमार एक और बेहतरीन ऑप्शन होने वाले हैं। कैप्टन मेरे फिलहाल परासर रहेंगे और आर कुमार वाइस कैप्टन। टीम के प्रीव्यू के बारे में बात करें, फिलहाल ही हमारी टीम का प्रीव्यू आप देख सकते हो।
आप इस टीम के साथ कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लीजिएगा। फाइनल टीम टेलीग्राम पे मिल जाएगी। लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। दोस्तों अगर आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री चाहिए small league head to head में, दस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री चाहिए small league head to head में, तो आपको कुछ नहीं करना। आप में से काफ़ी भाइयों को पता होगा कि अगर आप MyFab11 ऐप को फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके रजिस्टर करते हो तो MyFab11 आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री देता है small league head to head में। तो बस MyFab11 ऐप को डाउनलोड कर लेना है। लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो जल्दी से आइए, लिंक पे क्लिक करिए और MyFab11 ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। अगर आप लॉस में चल रहे हो, फ्री में बीस हज़ार विन करके पूरा लॉस कवर कर सकते हो। ऑलरेडी प्रॉफिट में हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके और भी ज़्यादा प्रॉफिट बना सकते हो। सबसे पहले MyFab11 ऐप को डाउनलोड कर लेना है। लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट में और डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। जल्दी से आइए, लिंक पे क्लिक करिए और MyFab11 ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। चलिए दोस्तों, मिलते हैं मैच टाइम Telegram Channel पे। टेलीग्राम से जुड़ जाएगा और मैच टाइम एक्टिव रहिएगा।